इस वक्त पंचकूला के ताऊ देवीलाल स्टेडियम में हम खड़े हैं और यहाँ पर 18वीं नेशनल एथलेटिक चैंपियनशिप का आगाज हो चुका है। यहाँ पर ये चैंपियनशिप चल रही है, लेकिन यहाँ पर जो दिव्यांग खिलाड़ी पहुँचे हैं, सैकड़ों दिव्यांग खिलाड़ी यहाँ पर पहुँचे हैं, जिन्हें वो सुख सुविधाएँ नहीं मिल रही, वो मूलभूत सुविधाएँ उन्हें नहीं मिल रही जिसके वो हकदार हैं और उन्हें अपनी आवाज़ बुलंद करने के लिए मीडिया का सहारा लेना पड़ रहा है। कहीं ना कहीं ट्विटर के जरिए ट्वीट करके एक दिव्यांग खिलाड़ी ने अपनी मांग सरकार के सामने रखी है। ऐसी ही एक दिव्यांग खिलाड़ी से हम आपकी बातचीत करवाएंगे, सुवर्णा राज। हाल ही में अपने ट्वीट के कारण चर्चा में आई सुवर्णा राज से हम आपकी बात करवाएंगे, जो काफी दिक्कतों का सामना यहाँ पर कर रही हैं। साथ ही आपको ये भी बता दें कि अब उन्हें गेम से भी बाहर कर दिया गया है। गेम से बाहर होने के बाद अब वो घर वापस लौट रही हैं। हाल ही में अपने ट्वीट से चर्चा में आई इंटरनेशनल पैरा एथलीट खिलाड़ी सुवर्णा राज हमारे साथ मौजूद हैं। अब वो गेम छोड़कर वापस जा रही हैं और पंचकूला में वो पहुंची थी ताऊ देवीलाल स्टेडियम में इंटरनेशनल पैरा एथलीट चैंपियनशिप में भाग लेने के लिए, जहां पर वो पहुंची थी, लेकिन अब वो गेम छोड़कर वापस जा रही हैं। उनसे जानते हैं कि ऐसी क्या जरूरत आ पड़ी जो उन्हें वापस जाना पड़ रहा है।
देखिए, ये नेशनल चैम्पियनशिप इन्होंने कंडक्ट की है। स्टेट से सबके नाम आए थे कि हाँ इस गेम में ये ये प्लेयर, ये ये खिलाड़ी खेलेगा और इस इस गेम में खेलेगा। लेकिन यहाँ आने के बाद कल मुझसे कहा गया कि आपका तो नाम ही नहीं आया हुआ है दिल्ली से। तो मैंने कहा ऐसे कैसे हो सकता है, मुझे बिब नंबर कैसे मिल सकता है, मुझे एक्रेडिएशन कार्ड कैसे मिल सकता है? तो उसके बाद कह रहे कि नहीं मैडम, अब आपका ना क्लास चेंज कर देंगे। क्लास चेंज हो गया। मैं 24 तारीख से यहाँ आई हूँ, 24 तारीख को, 25 तारीख को मेरा क्लासिफिकेशन हुआ, अचानक 26 को फिर दोबारा क्लासिफिकेशन की क्या ज़रूरत पड़ गई? और अगर यही था तो मेरे को 24 तारीख से मेरा दिन यहाँ वेस्ट क्यों किया गया? जब मुझे नहीं खेलने देना था तो पहले ही बता देते। हम हम प्लेयर्स अपना टाइम तो बर्बाद नहीं करते। कल भी कई प्लेयर्स पर प्रोटेस्ट किया गया और उनके क्लासिफिकेशन चेंज कराए गए और उनके साथ भी यही सब हो रहा है। ये सब चीज़ स्टेट से होके क्यों नहीं आती है? और या फिर 24-25 को आपने क्लासिफिकेशन रखा था तो खेलने से पहले ये सब कुछ होना चाहिए था, ना कि बिब नंबर और सब कुछ देने के बाद आप कहोगे कि नहीं आप सॉरी आप नहीं खेल सकते और आप जाइए। फिर उसके बाद व्हीलचेयर रेस एक मेरा इवेंट और है, उसमें ये कह रहे हैं कि आप खेलो लेकिन आप इंडिया में सिर्फ अकेली लड़की हो व्हीलचेयर रेसिंग की तो आपको मेडल नहीं मिलेगा। भाई इंसान आता किस लिए है खेलने के लिए? मेडल लेने आता है, उसका एक होप होता है कि चलो हम खेलेंगे। और इसमें मेरी गलती तो नहीं है ना कि इंडिया में सिर्फ मैं अकेली लड़की व्हीलचेयर यूज व्हीलचेयर रेसिंग करती हूँ। उल्टा इनको तो गर्व होना चाहिए कि चलो इंडिया में किसी ने तो आ, वो लिया है कि व्हीलचेयर रेसिंग ऐसा गेम है जो शायद सोचे भी सोच भी नहीं सकते। और मैं करना चाह रही हूँ तो मुझे करने नहीं दे रहा। कह रहे ठीक है खेलो लेकिन मेडल नहीं मिलेगा। भाई आप कौन होते हो डिसाइड करने वाले? नेशनल चैंपियनशिप किस लिए अरेंज की जाती है? मेडल्स के लिए आते हैं प्लेयर्स या घूमने नहीं आते या ऐसे ही नहीं मौज मस्ती मार के चले गए?
जी बिल्कुल। इससे पहले एक मामला हुआ था, पीएम नरेंद्र मोदी को आपने ट्वीट किया जिसके जरिए आप, आपकी कुछ दिक्कतें थी, दिक्कतों को सामने क्या था वो पूरा मामला?
वो पूरा ये मामला ये था कि जब मैं फर्स्ट डे आई तो मैंने देखा कि सेम गाज़ियाबाद या वाला जो इवेंट हुआ था वो सेम की टू सेम चीज़ यहाँ पे हो रही है। नीचे अकोमोडेशन दे रखा है, जैसे कि आपने सुर्खियों में देखा होगा, बाथरूम टॉयलेट्स, कहीं में व्हीलचेयर जाने का कोई रास्ता नहीं। तो उसके बाद कल मुझे थोड़ा तो स्ट्राइक हुआ था और कल मैंने किसी को कहा भी था, एक रिपोर्टर आए थे, मैंने कहा ज़रूर ये बात मैंने सुबह कह दी थी कि देखना मेरे लिए खेलने के लिए भी कोई इशू होगा, और वो बात सच निकली। शाम तक मैं छः बजे तक ग्राउंड में बैठी रही, सुबह नौ बजे से बिना खाई पी, क्योंकि खाकर मैं इवेंट नहीं कर सकती, तो मैंने कहा इवेंट के बाद खा लूँगी। इवेंट मेरा दो बजे था, शाम को छः बजे तक मैं ग्राउंड में बैठी रही, नहीं खिलाया गया, सीधा बोल दिया गया सॉरी मैडम हम नहीं खिला सकते।
जी बिल्कुल। स्वर्णा जी, एक इस तरह की बात भी सामने आ रही है कि आपको किसी सीएमओ को या किसी मेडिकल ऑफिसर को आप पहले बता सकती थी, सीधा पीएम नरेंद्र मोदी को ट्वीट करने की क्या ज़रूरत आ पड़ी?
क्योंकि कोई और सुनता नहीं है। डी, ना साई में डीजी जी डीजी जी जो होते हैं डीजी वो भी नहीं सुनते, ना वो मिलने का समय देते। राज्यवर्धन राठौड़ जी जिनको इतने सारे मेल्स हम कर चुके हैं उनका तक रिप्लाई नहीं आता। और हमारे देश की यही विडंबना है कि national archer player last year suicide attempt किया है उसने, वो मर गया। और हमारे देश में ऐसे ही खिलाड़ी मरेंगे। और मुझे लग रहा है मेरे को पिछले दस साल से टीटी नहीं खेलने दिया, वही मुझे ये नहीं समझ में आता कि पैरालंपिक कमेटी ऑफ इंडिया में non abled bodied persons, non disabled persons कैसे उसको चला सकते हैं? क्या वो पैरा की दिक्कतों को समझते हैं, पैरा की तकलीफों को समझते हैं? नेशनल टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज करना क्या छोटी मोटी बात है? क्या इनको ये नहीं पता कि 2016 के कानून के तहत अब विकलांगों को उनके सारे अधिकार दिए जाने चाहिए, इसका सख्त प्रावधान हो, चाहे वो एक्सेसिबिलिटी हो, चाहे वो एजुकेशन हो, चाहे वो एम्प्लॉयमेंट हो। तो ये लोग कानून को कैसे भूल जाते हैं? उस कानून को पास हुए दो साल हो चुके हैं और अब तीन साल का समय तो सिर्फ एक्सेसिबिलिटी के लिए दिया गया है बिल्डिंग्स के लिए। तो क्या इनको समझ में नहीं आया कि हम पैरा प्लेयर्स को कैसे ज़मीन पर सुला सकते हैं, चाहे वो पैरा प्लेयर स्टैंडिंग का हो, चाहे वो व्हीलचेयर यूज़र हो, चाहे वो ब्लाइंड हो, चाहे वो हेयरिंग स्पीच हो। ये आप नहीं कर सकते, ये कानून के खिलाफ है।
जी बिल्कुल। तो जो आपने ट्वीट किया, ट्वीट के बाद सीएम मनोहर लाल खट्टर का भी यही कहना था कि आश्वासन कहीं ना कहीं आपको दे दिया गया कि आश्वासन दे दिया जाता है कि अगर उनके पास इस तरह का कोई मामला उनके संज्ञान में आता है तो वो इस पर ज़रूर कार्रवाई करेंगे, या फिर मतलब आश्वासन कहीं ना कहीं आपको दे दिया गया। क्या लगता है आपको इस आश्वासन के बाद कहीं ना कहीं आपको वो सारी सुविधाएं दी जाएंगी जिनकी आप हकदार हैं?
एक बात बताती हूँ, I think twenty four twenty four से ट्वेंटी नाइन बहुत दिन होते हैं, छः दिन सात दिन का ये है इवेंट। छः सात दिन में पहले ही दिन में तो दूसरे दिन में सुर्खियों में आ गया था कि ये ये है, तो उन्होंने अब तक तो कुछ नहीं किया।
है ना? अगर करना होता तो उसी दिन सारे प्लेयर्स से उनको पूछना चाहिए था कि हाँ आपको क्या दिक्कत है। उनको लगता है कि अरे आज का एक न्यूज़पेपर मैं उठा के दिखाती हूँ, कम से कम सात या आठ प्लेयर्स फोटोज़ के साथ न्यूज़पेपर में छपे हुए और सब कह रहे कि हमें दिक्कत है। मुझे अकेली को नहीं है दिक्कत। प्रॉब्लम ये है कि कुछ प्लेयर्स डरते हैं क्योंकि उनको जो मेरे साथ हुआ वो सबके साथ होता है। कल भी कई लोगों को यहाँ शायद किया होगा, क्योंकि मुझे अपने अपने बारे में पता है, दूसरों के बारे में तो पता नहीं। यहाँ पे प्रोटेस्ट किया जा रहा है, एक प्लेयर दूसरे प्लेयर्स के लिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि ये हमारी कैटेगरी में कैसे, ये हमारी कैटेगरी। आप डॉक्टर्स को ही झूठा ठहरा रहे हो, या तो फिर कैटेगरी जब डिसाइड होती है तो तब आके बैठो ना, खेलने से, खेलने के बाद आप किसी की कैटेगरी कैसे चेंज कर सकते हो? उन लोगों का तो टाइम भी बर्बाद, खेलना भी बर्बाद, पैसा भी बर्बाद, सब बर्बाद।
जी, तो आपका कहना है कि सभी दिव्यांग खिलाड़ी जो भी यहाँ पर खेलने के लिए आए हैं, सभी दिव्यांग खिलाड़ियों के साथ इसी तरह का सौतेला व्यवहार किया जा रहा है। जिस तरह से ट्वीट भी आपकी ओर से किया गया कि हम कोई कीड़े मकोड़े नहीं हैं, तो ये सब चीज़ें क्या सभी खिलाड़ियों के साथ इसी तरह का व्यवहार किया जा रहा है?
सभी खिलाड़ियों के साथ है, बस प्रॉब्लम ये है कि कोई बोलता है, कोई नहीं बोलता, कोई अपनी आवाज़ उठाता है, कोई नहीं उठाता। और यहाँ पे कुछ कुछ लोग ऐसे हैं, कुछ चमचे हैं खिलाड़ी, बस उन्हीं की सुनी जाती है। ये कल का एग्जांपल ले लीजिए, कल व्हीलचेयर रेसर में लड़के तो चार, तीन या चार है, लड़की मैं अकेली थी, तो ठीक है, लड़कों का मैच होगा और उनको मेडल मिलेगा क्योंकि तीन या चार लड़के हैं, लड़की एक है इसलिए मेडल नहीं मिलेगा। भाई वैसे तो इंटरनेशनल रूल ये भी कहता है कि मिनिमम फाइव प्लेयर्स होने चाहिए, तो आप उनको भी मेडल मत दो, उनका इवेंट ही मत कराओ, तो फिर मेरे साथ ना इंसाफी क्यों?
जिस तरीके से हरियाणा सरकार खेल में खेल नीतियां जो हैं करोड़ों रुपए उसमें दिए जा रहे हैं, उनकी ओर से करोड़ों रुपए का प्रावधान किया जा रहा है, साथ ही बजट अभी पेश किया गया उसमें भी करोड़ों रुपए का प्रावधान किया गया, तो क्या लगता है आपको कि ये जो करोड़ों रुपए हैं ये कहाँ जा रहे हैं अगर खिलाड़ियों को ही सुविधा नहीं मिल रही, क्योंकि जो प्रतियोगी हैं वही सबसे ज़्यादा भागीदार होते हैं सुविधाओं के, तो अगर उन्हें ये सुविधा नहीं मिल रही तो वो कहाँ जा रहे हैं?
मुझे एक बात बताइए ना, परसों जब इनॉग्रेशन था तो तीन दिन पहले खट्टर साहब ही है ना आपके सीएम, वो ये बोल के गए कि जोर जोर में हमने तो अस्सी लाख, पचास लाख और टोटल हीरो ग्रुप और पता नहीं किस किस ने मतलब करोड़ रुपए से ऊपर करोड़ रुपए लगाए कहाँ, ना ना एथलीट को पानी है ना एक बेसिक जो होता है कि ग्राउंड में एटलीस्ट पानी की क्रेट मौजूद होनी चाहिए, छोटी छोटी बोतल ना वो है, ना कोई डाइट है। डाइट में आप खाना देख लीजिएगा क्या है, जो भंडारे में बटता है उस तरह का खाना मिल रहा है, कोई खास खाना नहीं दे रहे, जो प्लेयर्स को मिलना चाहिए उस तरह का खाना बिल्कुल नहीं है। पहले दिन तो एटलीस्ट सब कुछ अच्छा था, उस दिन से मैंने पहले दिन मैंने वहाँ खाना खाया था, उसके बाद मैं होटल अपने यहाँ रूम में खाना खा रही हूँ क्योंकि पेट बिगड़ गया था। ठीक है ना, खाने की कोई इतनी ना किट प्रोवाइड की गई है, मतलब ऐसी कोई भी चीज़ नहीं। पाँच रुपए का एक एग्रीडिएशन कार्ड जरूर दिया है जिसमें हमारी इंफॉर्मेशन और सब कुछ लिखा हुआ और एक बिब नंबर, जो भी मुझे मुश्किल से पाँच रुपए में ही बना होगा। तो दस दो दस या बीस रुपए की चीज़ देके दो हज़ार रुपये एंट्री फीस ले रहे हो आप, चाहे वो लाइसेंस के नाम ले रहे हो, चाहे वो किसी की भी ले रहे हो, वो पैसा कहाँ गया? वो दो हज़ार रुपये पर प्लेयर, दो ढाई हज़ार प्लेयर्स के अलग, फिर आपको हरियाणा सरकार पचास लाख, अस्सी लाख, एक करोड़ वो दे रही है, वो अलग। ये पैसा गया कहाँ? और ये हर साल होता है। गाजियाबाद में भी लिखा, सीधा अनाउंस हुआ था कि दस या बीस लाख रुपए तब भी दिए गए थे, लेकिन प्लेयर्स को एक भी सुविधाएं नहीं दी गई थी।
स्टेडियम इनको फ्री मिल रहा है क्योंकि वो भी किसी ने अपने उसमें कहा है कि स्टेडियम तो हमने दिया हुआ है, तो अकोमोडेशन भी फ्री में ही हो गया, तो फिर पैसा गया कहाँ? और बाकी मैं लिखवा के दे रही हूँ आपको कि कम से कम 200, 400, 400 से 500 प्लेयर तो बाहर अपने पैसों से रह रहे हैं, उनका अकोमोडेशन, क्योंकि वहाँ कोई रह ही नहीं पा रहा है। तो फिर पैसा कहाँ गया? आप ये पूछिए सरकार से जाके कि 80 लाख 1 करोड़ कहाँ लगाया।
जी बिल्कुल, तो पैसा कहाँ गया ये एक बड़ा सवाल है। साथ ही आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि इससे पहले एक दिल्ली में ट्रेन में सफ़र करते वक्त आपको कुछ दिक्कतें आई थी, उस वक्त भी आपकी ओर से आवाज़ उठाई गई थी, जिस तरह से एक दिव्यांग खिलाड़ी के साथ सौतेला व्यवहार किया गया, वहाँ पर भी कुछ इस तरह की दिक्कतें आई थी, क्या हुआ था?
ट्रेन में भी देखो वो वही चीज़ आज भी चल रही है, किसी के कानों के नीचे जू नहीं रेंग रही है। कल परसों की बात है, अभी भी मेरे को कुछ लोगों ने जिनको पता चल गया कि मैं ही वो लड़की हूँ, मुझे सबने आके अपनी टिकट्स दिखाई, देखो मैम हम इतने सारे लोग अपर बर्थ में सफ़र करके आए हैं, बड़ी मुश्किल से जो नहीं सो पाया अपर बर्थ पे वो नीचे ज़मीन पे ही सो के आया है स्लीपर क्लास में, क्योंकि वो अपनी सीट कोई चेंज करने के लिए राज़ी नहीं है।
जी।
एक लड़की बैंगलोर से 3 दिन टॉयलेट वॉशरूम यूज़ किए बना रही है, क्योंकि ना उसके हाथ चलते हैं ना उसके पैर चलते हैं। तो हमारे लिए सरकार क्या कर रही है?
कहीं ना कहीं एक हेल्पर की भी ज़रूरत रहती है, दिव्यांग जो खिलाड़ी होते हैं एक हेल्पर उनके साथ रहना चाहिए। तो इस तरह की क्या कुछ मांगे आपकी सरकार से है जो आप Khabrai Abhi Tak के माध्यम से सरकार को कहना चाहते हैं?
देखिए, फॉरेन कंट्रीज़ में पीए सर्विस है, पर्सनल असिस्टेंट सर्विस है और उसकी पेमेंट सरकार करती है। तो इंडिया कब करेगा? क्या इंडिया में विकलांगताएं नहीं है या विकलांगता बस प्रॉब्लम ही है ना, मेंटालिटी ये हो चुकी है।
क्योंकि विकलांग जो खिलाड़ी हैं उन्हें दिव्यांग कहना शुरू कर दिया गया है, एक सम्मान तो दिव्यांगों को दे दिया गया है, लेकिन सुविधाएं जो है वो आज तक नहीं मिल पाई हैं। क्योंकि एक दिव्यांग खिलाड़ी हमारे साथ मौजूद हैं, उनका कहना है कि उन्हें बेशक दिव्यांग कहकर सम्मान दे दिया जाता है, लेकिन अभी तक वो सुविधाएं उन्हें नहीं मिल पाई है जिनकी वो हकदार है।
देखिए, मेरा तो यही संदेश है कि सिर्फ दिव्यांग बोल देने से कोई हमारी डिसेबिलिटी नहीं चेंज हो जाएगी, ना हमारी दिक्कतें चेंज हो जाएगी, कुछ भी चेंज नहीं होगा। विकलांग हो, दिव्यांग हो, पर्सन विद डिसेबिलिटी हो या डिसेबिलिटी हो या डिसेबल्ड हो, हमारे लिए तो सब एक ही चीज़ है, क्योंकि हम जिस कंडीशन में हैं उस कंडीशन में हैं। लेकिन मुझे लगता है कि ज- अगर वर्ड दे ही दिया है तो उस तरह की फैसिलिटीज़ भी दे दो ताकि हमें इन दिक्कतों का सामना ना करना पड़े। मैं आज आवाज़ उठाई तो इस रूम में हूँ, आपके सामने एक अच्छा रूम मुझे प्रोवाइड किया गया, लेकिन उनका क्या जिनको नहीं किया गया, उनके बारे में सोचिए।
जी। तो अभी आपने सुना इंटरनेशनल पैरा एथलीट खिलाड़ी सुवर्णा राज को और उनकी समस्याओं को जाना कि किन तरह की दिक्कतों का सामना वो यहाँ पर कर रही हैं इस चैंपियनशिप में। साथ ही आपको ये भी बता दें कि अब उन्हें गेम से बाहर कर दिया गया है। देखना अब ये होगा कि सरकार का इसके प्रति क्या रुख रहता है और दिव्यांग खिलाड़ियों को लेकर सरकार कितना गंभीर है। कैमरा पर्सन ललित पांडे के साथ मैं शीनम शर्मा, Khabrai Abhi Tak.